नमस्कार! पूनम की आवाज चैनल में आपका स्वागत है. आज हम आपको सुनाएंगे एक जिन की कहानी. अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें. पंदित धनराज, कारोली के जाने माने जमीदार थे, कारोली रियासत से तीन गावों की जमीदारी उनके नाम थी. स्वतंत्रता के बाद राज्य खत्म हो गए, तो धनराज की जमीदारी भी खत्म हो गई. पर अभी ईश्वर का दिया हुआ सब कुछ उनके पास था. पंदित धनराज के एक पुत्र और एक पुत्री बस दो ही संताने थी. पुत्र का नाम गौरी लाल और पुत्री का नाम कुसुम था. दोनों बच्चे पढ़ने में बहुत ही होश्यार थे, इसी कारण धनराज को उनकी तरफ से कोई चिन्ता नहीं थी. धनराज के पास आलिशान मकान था, जिसमें दस बारा कमरे थे, सभी सुक सुविधाएं थी, जो जमीदारों के यहां होती हैं. गौरी लाल ने इसी साल इंटर की परीक्षा पास की थी, और नगरपालिका में बड़े बाबू की नौकरी उसने हासिल कर ली थी. पंदित धनराज की भी यही इच्छा थी, आगे पढ़ने की कोई जरूरत नहीं है, घर बैठे बिठाए नौकरी मिल गई, इससे अच्छी बात और क्या हो सकती है? कुछ दिन बाद ही, गौरी लाल के रिष्टे आने शुरू हो गए. धनराज ने ये काम अपनी पत्नी को सौंप दिया था, और पत्नी ही उनकी अब कन्या देखने जाती थी. पर अभी तक उनकी पसंद की कोई बहू उन्हें नहीं मिल रही थी. गौरी को रिष्टों की कमी नहीं थी, सैकडों रिष्टे पसंद करने के बाद एक दिन उनकी पत्नी की खोज पूरी हुई, मथुरा की लता के रूप में. लता इतनी सुन्दर और संसकारों वाली लड़की थी, कि गौरी लाल ने पहली नजर में उसे पसंद कर लिया, धूमधाम के साथ गौरी लाल और लता की शादी हो गई. लता अपनी ससुराल कारोली आ गई, शादी की पहली रात, मधुरात्री की धूमधाम की रात गौरी लाल को नसीब नहीं हुई. सुहाग कक्ष में जाने के एन वक्त पर लता बीमार पड़ गई, पडोस की महिलाएं उसे सुहाग कक्ष में छोड़ने जा रही थी, कि अचानक लता जोर जोर से कापने लगी, उसका चेहरा सफेद पड़ गया, और धडाम से नीचे गिर कर बेहोश हो गई. उसे अस्पताल में पहुचाया गया, डॉक्टर इलाज करने लगे, पर उसकी बीमारी का पता ही नहीं चल रहा था, कि आखर उसे हुआ क्या था? दूसरे दिन दोफर को लता को होश आया, अपने आपको अस्पताल में देखकर, लता को बड़ा अचमभा हुआ. वो कहने लगी, मुझे क्या हुआ था, जो आप मुझे अस्पताल लेकर आ गए. उसने अपनी ननन्द कुसुम से पूछा, तो कुसुम ने बताया कि, भाभी, आप बेहोश होकर गिर गई थी, हमारे तो हाथ पैर ही फूल गए थे. तब उसकी सासु मा ने पूछा, कि बहु अब कैसी है? तो वो बोली, मा जी, बिल्कुल ठीक हूँ, थोड़ी कमजोरी है. तो उसकी सास बोली, भगवान का लाख लाख धन्यवाद है बहु, जो तू ठीक हो गई, हम तो घबरा गए थे. कल शाम से घर के किसी प्राणी ने पानी भी नहीं पिया है. अब मैं घर चलू, खाना भी बनाना है, और तुम्हारे ससुर जी को भी बताना है, कि बहु की तबियत में सुधार है, उन्हें भी चिन्ता हो रही होगी. ये कहकर वो कुसुम को लेकर घर चली गई. अब जब वो अपने घर गई, तो एकांत पाकर जो गौरी अपनी पत्नी के पास आया, और उससे पूछा, कि अब तुम्हारी तबियत कैसी है लता? तो लता बोली, जी, मैं बिल्कुल ठीक हूँ, समझ में नहीं आता, कि मुझे हुआ क्या था? पहले तो कभी ऐसा नहीं हुआ, लता ने भी लजाते हुए कहा, तो गौरी ने पूछा, कुछ खाने को मन कर रहा है, तो लेकर आउन? तो लता बोली, नहीं जी, मेरा मन नहीं है, हाँ अगर अच्छा सा सेब मिल जाए, तो ले आना गौरी लाल ने अस्पताल से बाहर जाकर, सबसे पहले चाए पी, फिर बाहर खड़े ठेले वालों के पास सेब लेने पहुँचा अभी सेब का मौसम नहीं था, इसलिए बजार में सेब भी अच्छा नहीं आ रहा था, गौरी ने दो तीन ठेले वालों पर माल देखा, फिर आधा किलो सेब देखकर खरीद कर लता के पास पहुँचा लता आँखें बंद करके लेटी हुई थी, उसके सिराने की तरफ पलंग पर दो बढ़िया किस्म के सेब रखे हुए थे वो सोचने लगा कि यह सेब कौन दे गया लता को, बिलकुल ताजे सेब है, मुझे तो ऐसा सेब पूरे बजार में नहीं मिला फिर गोरी लाल ने लता से पूछा, तो लता बोली, मुझे पता नहीं मैंने किसी को सेब रखते हुए भी नहीं देखा, लता ने सिबों को बड़े आश्चर्य से देखा तो गोरी को भी आश्चर्य हुआ, उसने इधर उधर वाड में जाकर देखा, कोई परिचित व्यक्ती भी नहीं मिला, जो सेब रख गया हो फैर, जो भी हो सेब बड़े स्वादिश्ट थे शाम को पत्य में दूद और दलिया लेकर कुसुम अस्पताल गई, तो उसने देखा एक प्लेट में दलिया और एक बड़ा गिलास दूद, लता के बैट के सिराने रखा हुआ है तो कुसुम पूछने लगी, क्या ये दूद और दलिया भाया बजार से लाए भाभी? इतनी जल्दी थोड़े ही मची थी, मैं ये सब लेकर तो आ रही थी कुसुम ने फिर अपने भाया से भी पूछा, भाया, यह क्या? मैं घर से दलिया और दूद बना कर तो लाई हूँ, तो ये कैसा है बजार का और पता नहीं कैसा दूद होगा, और कैसा दलिया बना होगा? मैं तो यहां से जो घर से इतना अच्छा बना कर लाई हूँ तब गोरी अपनी बेहन से कहने लगा, नहीं कुसुम, मैं तो कहीं बजार में नहीं गया, और कहते हुए गोरी की नजर पलंग पर रखे दूद और दलिया पर पड़ी, वो सोचने लगा, अरे इसे कौन रख कर गया है? उसे बड़ा ताज्युब हुआ, मैं तो इसी बैड पर बैठा हूँ, और सामान ना जाने कौन रख जाता है, इसके बाद उसने सेब के बारे में भी बताया, तो कुसुम कहने लगी, कोई तुम्हारा परम मित्र होगा, जो भाभी का इतना ख्याल रख रहा है। समय, गोरी लता के कमरे में गया, तो लता ने मुस्कुराते हुए, गोरी का स्वागत किया, गोरी पलंग पर जाकर बैठ गया। और चहरा भयानक हो गया था, उसके मुह से अलूल जुलूल शब्द निकल रहे थे। गोरी भाग कर कमरे से बाहर निकल आया, और अपनी मा को सारी बातें बताई। उसकी मा अपनी बेटी कुसुम को लेकर कमरे के अंदर गई, तो देखा लता अपने बैड पर बेहोश पड़ी हुई थी। लता की बीमारी की खबर का तार उसके माई के वालों को भी दे दिया गया था। दूसरे ही दिन लता के मा बाप आ गए और दोनों पक्षों ने विचार विमर्ष किया तो लता की मा ने कहा लता को अब तक ऐसी कोई बीमारी नहीं हुई थी यहां आते ही पता नहीं क्या हुआ है और मिस्टर वर्मा जो इंग्लेंड से डॉक्टर बनकर लोटे थे उनको भी दिखाया है पर बीमारी उनकी पकड में नहीं आ रही है लता की सास ने कहा बारा घंटे बाद लता फिर बिल्कुल ठीक हो गई शाम को लता और कुसुम बातें कर रही थी और कुसुम कहने लगी भाभी आज तो गुलाब जामुन खाने का मन कर रहा है आप भी खाओगी ना मैं भाया से कहकर बजार से मंगा दूंगी कुसुम ने जो मजाक किया तो लता कुछ कहना चाहती थी कि दोनों ने देखा एक थाल कमरे में घूमता हुआ बीच में रखी टेबल पर आ गया और उसमें बहुत ही अच्छे किस्म के 6-7 गुलाब जामुन रखे थे दोनों ननन्द भाभी दर कर बाहर की ओर भागी क्या हुआ क्या हुआ गुरी लाल कमरे की ओर आया तो कुसुम ने गुलाब जामुन से भरे थाल की ओर इशारा किया उसके मुह से तो आवाज ही नहीं निकल रही थी कौन लाया इन गुलाब जामुनों को? गुरी ने कुसुम से पूछा तो शोर सुनकर लटा के माँ बाप और गुरी की माँ भी बाहर निकल आई कुसम ने गुलाब जामुन वाली बात सब को बता दी, सब दूसरे कमरे में आकर सलाह करने लगे तो जो लता की माँ थी, वो कहने लगी, बहन जी, मुझे तो ये किसी भूत या जिन की कर्तूत मालूम होती है लता की माँ ने भी अपना विचार रख दिया, तब गौरी की माँ कहने लगी, कि देखो समदिन जी, आज तक तो इस घर में भूत जिन हमने नहीं देखा तब तक पंडित धनराज भी आ गए थे, और दोनों समदिनों की बात उन्होंने सुन ली थी, वे बोले की, कोई भूत जिन नहीं होते, सब मन का वहम है, मैं नहीं मानता, हाँ अगर भूत मेरे लिए रबडी का दौना मंगा दे, तो मैं भी मान जाऊंगा अब पंडित धनजिया की बात पर सब लोग हसने लगे धनराज जी ने कुछ मजाकिया लहजे में कही थी, किन्तु थोड़ी देर में ही इस हंसी मजाक पर रोक लग गई सभी ने देखा, खुले दर्वाजे से रबडी के पांच-छे दौना, हवा में उड़ते हुए कमरे के अंदर आ गए और चारों और घूमकर टेबल के उपर धर गए कमरे में मौजूद सभी लोगों के होश उड़ गए महिलाओं की तो मारे डर के घिगी बंद गई, सभी लोग कमरे के बाहर निकल आए सभी परिवार वाले जान चुके थे कि इस घर में किसी बुरी आत्मा का साया है लेकिन अभी तक उस बुरी आत्मा ने किसी को कोई नुकसान नहीं पहुँचाया था ये भी सब जान गए थे, लता भी बीमार तभी होती थी, जब गौरी लाल उसके कमरे में जाता था इसलिए गौरी लाल ने उसके कमरे में जाना छोड़ दिया धनराज ने अपने मित्रों से सलाह लेकर कानपूर के एक प्रसिद ओजहा को बुलवाया और उस ओजहा ने आते ही धनराज के पूरे मकान का निरीक्षन किया और कहा कि उनके घर पर एक जिन का साया है और वो उस जिन को अवश्य ही भगा देगा लेकिन दक्षिना उसे मोटी देनी होगी धनराज ने कहा कि वो इस आफ़त से हमें बचा ले हम उसे मोह मांगी दक्षिना दे देंगे अब उपर की मनजिल पर उसे एकदम अलग कमरे में ठहरने को दे दिया आधी रात का समय हुआ था अपने कमरे में गौरी मीठी नींद सो रहा था कि उसे सर्दी लगने लगी उसने खड़े होकर पंखा बंद किया फिर सोने लगा अभी आँख भी नहीं लग पाई थी कि पंखा फिर चलने लगा उसने सोचा शाइद कुसुम चला गई होगी वो फिर से पंखा बंद करने जा रहा था कि लाइट चली गई वो खाट पर लेट गया तभी उसकी निगा छट की तरफ गई पंखा अभी भी तेज गती से चल रहा था वो पंखा की ओर देखता रहा लाइट गए हुए 20 मिनिट हो गए थे पर पंखा अभी भी तेज गती से चल रहा था अच्छानत गौरी लाल की खाट जमीन से पांच फुट उची उड़ी और कमरे के अंदर ही गोल-गोल घूमने लगी गौरी के मुह से भै के कारण जोरदार चीक निकली तो वो खाट से कूद गया और कमरा खोल कर तेजी से अपने पिताजी के कमरे की तरफ भागा गौरी की चीक सुनकर पूरा परिवार जाग गया, सभी नीन से जाग कर बैठ गये और अपने अपने कमरों से बाहर निकल आए अब वो ओजहा भी कुछ मंत्र पढ़ते हुए मकान के चौक में आ गया था अच्छानक ही बादल कड़कने की आवाद सुनाई दी और पानी के स्थान पर खून के चीटे पढ़ने लगे, सब भी तर जाओ, ओजहा ने कहा और स्वयम बरामदे में बैठ कर मंत्र जाप करने लगा खून की बरसात के चीटे अब भी पढ़ रहे थे सभी परिवार वाले एक जगा एकठा होकर भहवीत निगाहों से एक दूसरे की तरफ देख रहे थे मकान, चौक में, छट पर बरामदे में, चारों तरफ खून ही खून दिखाई दे रहा था तभी बहन जी, लता की माने गौरी से कहा, लता कहा है? दिखाई नहीं दे रही, तो गौरी की मा कहने लगी, शायद अपने कमरे में गई है गौरी से कहने लगी, जा बेटा, जरा देखना तो, तब थोड़ी देर बाद ही गौरी घबराया हुआ आया और बोला, मा, लता अपने कमरे में नहीं है मैंने उसे रसोई घर, हौल, ड्राइंग रूम, पूजा घर, सब जगा ढूंध लिया पर पता नहीं, लता कहां चली गई है, अब तक खून की बरसात भी बंध हो चुकी थी सभी लोग लता को ढूंधने लगे, हवेली का में दर्वाजा अंदर से बंध था, कुंडी लगी हुई थी, इससे ये तो निश्चित हो गया था लता हवेली के अंदर ही है, कहीं बाहर नहीं निकली है, पर है कहां? हवेली में 17-18 कमरे थे, ओज्चा सहित परिवार के सभी सदस्य लता को ढूंधने में लग गए कई कमरे तो वर्षों से बंध पड़े थे, उनमें अभी भी ताले जियों के त्यों लटक रहे थे सब जगह देखा, लता कहीं भी नहीं मिली, ऊपर छट पर भी एक कमरा था, जिसमें विशेश महमानों को ठहराया जाता था सब लोग दोड़कर छट पर गए, वो कमरा खुला हुआ था, लता पलंग पर चित लेटी हुई थी, उसके शरीर के कपड़े अस्त व्यस्त हुए पड़े थे और उसकी दोनों आँखें बंध थी, और उसके चहरे पर संतुष्टी के भाव नजर आ रहे थे लता की मा ने आगे बढ़कर लता के कपड़े ठीक किये, तब तक सभी लोग कमरे में आ चुके थे लता की आँखें बंध थी, लता आँखें खोलो, लता की मा कहने लगी लता ने आँखें खोल दी, उसकी मा ने सहारा देकर लता को बैठाया, लेकिन लता की आँखें लाल हो रही थी उसने परिवार के लोगों की तरफ देखकर गौरी पर निघा टिका दी, और बोली, गौरी, तो दूसरी जगह शादी कर ले जितना धन चाहिए मुझसे ले ले, लता मेरी है लता के मुह से तूटे फूटे शब्द निकल रहे थे, सभी महिलाएं डर कर एक कोने में खड़ी हो गई तो धनराज जी पूछने लगे की तुम कौन हो और क्या चाहते हो? क्यों मेरे पुत्र वधू को परिशान कर रहे हो? तब तक ओजह भी कमरे में दाखिल हो चुका था उसे देखकर लता ने जोर जोर से गुर्राना शुरू कर दिया उसके सिर के बाल बिलकुल बिखर गए और गोल गोल वो सिर को घुमाने लगी ओजह ने खड़े खड़े ही कुछ मंत्र पढ़े और लता की ओर मुह करके पूछा तुम जो भी हो मुझे सही जवाब दोगे तो फायदे में रहोगे वर्ना ओजह ने अपना वाक्य अधूरा छोड़ दिया था तो वो बोला पूछो क्या पूछते हो? ओजह बोला तुम कौन हो? तो वो बोला मैं जिन हूँ और ओजह ने पूछा तुम क्यूँ आए हो? तो वो कहने लगा लता पर मेरा दिल आ गया इसलिए आया हूँ तो वो कहने लगा ओजह लेकिन लता गौरी की विवाहिता पतनी है तुम्हें उसे छोड़ना होगा से ले ले तो ओजह कहने लगा तुम जिन नहीं मलेच हो मैं तुम्हें इसका दंट दूंगा तो लता भयंकर हसी हसने लगी इसके बाद लता ने अपना सिर पकड़ लिया और बेहोश हो गई सभी घर वाले चिन्तित थे लता कितनी सुशील और समझदार बहु है पर पता नहीं क्या विधी का चक्कर है किसमें वो फंस गई है इस बीमारी से कैसे छुटकारा मिल सकता है ये सब सलाह मश्वरा करने लगे और सब ड्राइंग रूम में इकठा हो गए लता पर एक बुरे जिन का साया है ओज़ा कहने लगा और जिन को भगाना हर किसी के लिए आसान नहीं है ये तो गनीमत है कि धनराज ने उस ओज़ा को बुला लिया वरना और दूसरा ओज़ा या तांत्रिक के बस की यह बात नहीं थी वो कुछ ही दिनों में जिन को लता पर से हटा देंगे इसके बाद उन्होंने हिदायत देते हुए कहा कि लता को किसी भी सूरत में अकेला नहीं छोड़ा जाए लता के पास हमेशा कोई ना कोई बना रहना चाहिए और यह जिम्मेदारी गौरी को दे दी गई सोते, जागते, हर घड़ी, गौरी साय की तरह लता के पास रहने लगा घर की ओरते तो जिनके भय से लता से एकांत में मिलने से भी घबराने लगी दो दिन तक कोई घटना नहीं हुई लेकिन तीसरे दिन लता बाथरूम में थी और गौरी कुछ ही दूरी पर कुरसी डाल कर अख़बार पढ़ रहा था कि उसे एक व्यक्ती बाथरूम की तरफ जाता हुआ दिखाई दिया सफेद रंग के शांदार कपड़े पहने वो पुराने जमाने के राजा महराजा जैसा दिख रहा था तो गौरी ने उसे टोका हेलो किस से मिलना है तो उसने साफ सपाट स्वर में कहा लता से मिलना है गौरी ने कहा अभी वो बाथरूम में है आप कौन है और लता को कैसे जानते हैं तो वो कहने लगा तुम्हारे लिए इतना ही जान लेना काफी है लता से मुद्दत से जो वो मेरी प्रमिका है और वो मुझे बाथरूम में भी मिल सकती है ये कहकर वो आदमी बाथरूम की तरफ बढ़ने लगा गौरी बोला बद्दमीज तुझे बोलने की भी सभ्यता नहीं है जानते नहीं हो लता मेरी विवाहिता पत्नी है गेट आउट मेरे घर से दफा हो जाओ वरना धक्का देकर बाहर निकाल दूँगा गौरी ने उसे फटकार लगाई तो वो व्यक्ती भयानक हसी हसता हुआ बोला अगर विवाह करने से ही कोई किसी की पत्नी बन सकती है तो मैं भी लता के साथ शादी करूँगा आठ दिन बाद दिवाली है उस दिन में बारात लेकर आऊंगा ध्यान रखना ये कहकर वो आदमी लता के बाथरूम तक पहुँच गया और जैसे ही उसने किबाड के उपर अपना हाथ रखा दर्वाजा अपने आप खुल गया उसने भीतर घुसकर किवाड बंद कर लिया गौरी ने चिल्ला कर उसे रोखना चाहा पर उसने गौरी की कोई बात नहीं सुनी गौरी की चीक सुनकर धनराज बाहर आए और पूछने लगे क्या हुआ गौरी तो वो बोला पिता जी वो आदमी लता के बाथरूम में घुस गया गौरी हकला रहा था तो धनराज जी पूछने लगे कौन और यह कहते हुए बात रूम की तरफ बढ़े तब तक घर के अन्य सदस्य भी बाहर निकल आए और धनराज के पीछे पीछे बात रूम की तरफ बढ़ने लगे गौरी की माने आगे बढ़कर बात रूम का दर्वाजा खट खट आया तो किवार खुल गया सबने देखा लता बात रूम में बेहोश होकर पड़ी है उस आदमी का जो गौरी के सामने ही बात रूम में घुसा था कहीं अता पता नहीं था तब तक ओज़ा भी अपने कमरे से बाहर निकल आया था धनराज ने उसे सारी स्थिती से अवगत कराया तो वो आदमी दिवाली के दिन बारात लेकर आने की धमकी दे कर गया है ये भी गौरी ने उस ओज़ा को बता दिया ओज़ा ने दो मिनट रुक कर कहा ये कोई शक्तिशाली और बदमिजाज जिन है इसके लिए मुझे आज ही एक विशेश प्रकार का अनुष्ठान करना पड़ेगा यदि इस अनुष्ठान से भी शांत नहीं होता है तो फिर तांत्रिक को बुलाना पड़ेगा जो उज्जैन में महाकाल मंदर के पास रहता है उसे कोई भी बुरी शक्ति हरा नहीं सकती दीपावली के आठ दिन शेश हैं तब तक विशेश सावधानी बरतें लता को अकेली ना छोड़े अब आप सब अपने अपने कामों पर जाओ और मैं भी कुछ पूजा पाठ करने जा रहा हूँ। सवेर को कुछ लोग धनराज जी से मिलने आए जो उनहीं के गाव के थे और धनराज को ही जमीदार मानते थे। गाव में भी यह खबर पहुंच गई थी कि कोई बुरी आत्मा जमीदार साहब को परेशान कर रही है और वे लोग हालचाल पूछने चले आए थे। धनराज ने सभी को कुरसी डालकर चौक में बिठाया और उनको नाश्ता पानी कराया। नाश्ता करने के बाद सभी लोग उस दिन के बारे में चर्चा करने लगे। एक गाव वाला कहने लगा कि बाबु जी आप सीधे साधे हो इसलिए वो जिन आपको परेशान कर रहा है। अगर मुझे मिल जाए तो मैं तो उसे मजा चका दूँ। उसके बाद दूसरा ग्रामीन बोला बाबु जी आप कोई चिंता मत करिये हम सब संभाल लेंगे। ये कहकर उस आदमी ने अपना तंबाकू का बटुआ निकाला और जैसे ही उसने बटुए को खोल कर देखा, उसमें से तीवर गंध फैलने लगी। बटुए में मानव की लीद रखी हुई थी, उसने बटुओ को लेकर नाली में फेंक दिया। उसके बाद उसके दूसरे साथी से तंबाकू मांगी, दूसरे ने भी बटुआ निकाला तो उसे खोल कर देखा, तो उसमें भी लीद रखी हुई थी, ग्रामीनों के चहरे सफेद पढ़ गए। अब तो सभी अपनी अपनी जेब चटोल कर देखने लगे, किसी की जेब में, किसी के बटुए में, किसी के बीडी के मंडल में मानव का मल रखा हुआ था। वातावरण में तेज दुरगंध फैलने लगी, सभी लोग जो बैठे हुए बाते कर रहे थे, भई भी थोकर कापने लगे। सभी ग्रामीन बहाने बना बना कर बाहर की ओर खिसकने लगे, अचानक एक तेज आवाज ने सभी को चोका दिया, छोड़ो मुझ को, छोड़ दो, अरे बच कोई तो बचाओ, यह मुझे मार देगा, मेरी जान ले लेगा। निश्चित रूप से यह आवाज उस ओजहा की थी, वो ओजहा चिल्ला रहा था, छोड़ो मुझे, छोड़ दो, मेरी सांस घुट रही है, अरे बचाओ, कोई मेरी जान बचाओ, यह मेरी जान लेना चाहता है, मैं जा रहा हूँ, फिर नहीं आउंगा, मुझे छोड़ दो। ओजहा की आवाद सुंकर, परिवार के सभी सदस्य भाग कर बाहर निकल आए, उन्होंने देखा की, एक व्यक्ती जिसमें सफेद कपड़े पहने हुए थे, ओजहा की गर्दन पकड़ कर दबा रहा था, और वो बहुत ही भयानक हसी हसते हुए, कहने लगा, बारात लेकर आउंगा, लता को ब्याने के लिए, देखता हूँ, मुझे कौन रोकता है? ये कहकर उसने ओजहा को दोनों हाथों से उपर उठाया, और गेंद की तरह चौक में फेंक दिया. धनराज दोड़कर ओजहा के पास पहुँचा, ओजहा जोर-जोर से चिल्लाए जा रहा था, उसकी हड्डियों में भारी दर्ध हो रहा था, धनराज ने एक तांगा मंगवाया, उसमें बैठा कर गौरी उसे अस्पताल ले गया. इधर वो जिन भी, ना जाने कहां गायब हो गया, सभी लोग धनराज के पीछे-पीछे ड्राइंग रूम में आ गये, और आज की हालात पर विचार करने लगे, आज की घटना ने सभी को चिन्ता में डाल दिया था, बाबा ओमदास को बुलवाया. उन्होंने कल आने का वादा किया, धनराज ने अपने घर वालों को सूचना दी. उसका पता कहां से प्राप्त हुआ, गौरी की माने पूछा, तो वो कहने लगा, कल ही ओजहा से लिया था, और बाबा ओमदास को टेलीग्राम कल ही दे दिया था, बाबा ने कल आने का वादा किया है भगवान इस आफद से छुटकारा दिलाए लता की मा भी हाथ जोड़ कर चिंतित होते हुए कहने लगी पता नहीं बाबा कब आए मुझे तो बहुत डर लग रहा है लता के पिता जी ने भी कहा आप चिंता ना करें समधी जी धनराज जी कहने लगे इश्वर ने चाह तो जल्दी उस जिन से मुक्ती मिल जाएगी आज दीपावली का दिन था पूरे शहर में पटा के चलाए जा रहे थे शहर दुलहन की तरह सज रहा था दुकानों पर भीड मची हुई थी लोगों में जबरदस्त उत्सा था पर पंडित धनराज के घर में कोई भी त्योहार की रोनक नहीं थी सभी के चेहरों पर उदासी छाई हुई थी आज क्या घटना घटेगी पता नहीं आज तो किसी ने खाना भी नहीं खाया सभी व्याकुल और डरे हुए थे ऐसी हालत में भला कौन खाना खाये जैसे तैसे करके दोपहर हो गई अभी तक कोई अप्रिय घटना नहीं घटी थी सभी लोग लता के कमरे में लता के पास बैठे हुए थे और तांत्रिक बाबा ओमदास की राह देख रहे थे घर में जरा सा खटखा होता सभी के दिल धड़क उठते गौरी जाकर देखता और कुछ नहीं मिलने पर वापस कमरे में आ जाता शाम के पांच बज चुके थे पूरा शहर रोशनी में नहाया हुआ था पर अभी तक बाबा ओमदास का कहीं पता नहीं था गौरी उठकर लाइट जलाने बाहर निकला तो अचानक धनराज के कमरे पर बाजे बजने की आवाज सुनाई देने लगी मानों उनके दर्वाजे पर कोई बैंट बजा रहा हो लता को छोड़कर सभी लोग कमरे से बाहर निकलाए लता कमरे में ही थी धनराज ने किवाड बंद करके ताला लगा दिया और दर्वाजे की ओर भागे अचानक उनका पूरा मकान रोशनी में चमक उठा ये कैसे हो गया? उनके मकान में तो इतनी लाइट भी नहीं लगा रखी थी सैकडों व्यक्तियों जैसा कोलाहल होने लगा लेकिन दिखाई कोई नहीं दे रहा था भडाक से मुख्य दर्वाजा खुला जैसे सैकडों लोगों ने मकान में प्रवेश किया और उनके जो पच्चाप साफ सुनाई दे रहे थे बारात का बाजा भी मकान के अंदर बजने लगा मुख्य द्वार का दर्वाजा भी बंध हो गया था अचानक लाइट चली गई मकान में अंधेरा हो गया फिर जल्दी ही मध्यम प्रकाश में ना जाने कहां से आकर धीरे धीरे घर में फैल गया चोक में सैकडों नर मुंध दिखाई पढ़ने लगे विभिन प्रकार की दरावनी आकरितियां जिनके हाथों में हड्डियों के टुकड़े, मास और अन्यखाद वस्तुएं थी कोई प्याला भरकर खून पी रहा था कोई हड्डी भबोड रहा था, बड़ा ही दरावना द्रिश्य था घर की महिलाएं दर से बेहोश हो गई, लता के पिताजी भी बेहोश होकर जमीन पर पड़े थे अकेले धनराज होश में थे, पर वो भी दर से थर-थर काम्पते हुए एक कोने में खड़े थे गौरी का कहीं अता पता नहीं था, कि वो कहां है, तभी वहां एक आकरिती प्रकट हुई, जिसने दूला का लिबास पहन रखा था उसके हाथों में बर्माला थी, अचानक लता के कमरे का ताला, अपने आप खुलकर जमीन पर गिर पड़ा साल खुली, किवाड खुल गए, और सोला श्रिंगार करके लता बाहर निकल आई, वो भी दुलहनन के भेस में थी, उसके हाथों में भी बर्माला थी, वो धीरे धीरे दुलह की तरफ बढ़ने लगी दुलह के रूप में जिनने भयन कर अटाहास किया, देखा, कहने लगा, धनराज, तेरी आँखों के आगे, लता वर्माला डालेगी, अगर रोक सकता है, तो रोक ले, आज के बाद वह मेरी पतनी होगी, धनराज कुछ नहीं कह सका, कुछ नहीं कर सका, लता धीरे धीरे चल हुई माला, जिनके गले में डालनी चाही, तभी मुख्य द्वार का दर्वाजा खुला, और एक जोरदार आवाज आई, जैसे किसी ने आदेश दिया हो, थेहरो, धनराज ने भी उधर देखा, तो एक भव्य मूर्ती, सन्यासी सामने खड़ा था, ये बाबा ओमदास थे, उसकी आवाज सुनते ही, लता ने अपने हाथ नीचे कर दिये, धनराज मुख्य द्वार बंद करके ताला लगा दो, उस सन्यासी बाबा ने कहा, धनराज ने तुरंथी आदेश का पालन किया, बाबा ओमदास ने अपने हाथ में पकड़ा, चक्र दंट घुमाया, और कोई मंत्र पढ़ा, सभी उपस्थित भूत जिन्नों में भगदड मच गई, सब जोर जोर से चीखने चिल्लाने लगे, धनराज जो ओमदास बाबा ने आदेश दिया, एक बोतल लेकर आओ, धनराज ने अंदर से खाली बोतल लेकर बाबा को दे दी, बाबा ने बोतल का धक्कन खोल कर कोई मंत्र पढ़ा, तभी दूलहा बने जिनकी आकरिती लुप्त हो गई, और एक पतली सी रोशनी प्रकट हुई, जो धीरे धीरे बोतल के अंदर समा गई, और वो कहने लगा, मैं बारात में शामिल होने वाले भूतों जिन्नों से कुछ नहीं कहूंगा, बाबा उम्दास ने हंस कर कहा, तुम्हें दावत खाने का लालच यहां लेकर आया है, खैर आगे के लिए खबरदार करता हूं, कोई भी भूत जिन अगर इस शहर के पास भी दिखाई दिया, तो ये दुर्दशा उसकी होगी, और उसने बोतल में बंद ज इनको दिखाया, अब भागो यहां से, बाबा ने जैसे ही हुकम दिया, धनराज ने दर्वाजा खोला, तो सैकडों भूत जिन एक दूसरे पर गिरते पड़ते बाहर की तरफ भागे, एक आएक माहौल बदल गया, घर के सभी लोग होश में आ गए, और आश्चर्य चकित ह कर बाबा की ओर देखने लगे, ये बाबा ओमदास है, इनकी कृपा से ही हम संकट से मुक्त हो गए हैं, धनराज ने अपने परिवार से बाबा ओमदास का परिचय कराया, सभी ने आकर बाबा के पैर छुए, बाबा ने कहना शुरू किया, ये जिन बड़ा शक्तिशाली थ वो तो मैं समय पर पहांच गया, वरना अनर्थ हो जाता, पर अब किसी प्रकार की चिंता नहीं है, मैंने इस जिन को बोतल में बंद कर दिया है, इसे लेकर महाकाल की सेवा में उपस्थित करूंगा, इसके बाद धनराज ने बाबा से अपने यहां रुखने का अनुग्रह किया, बाबा ने इसे स्वीकार नहीं किया, धनराज ने बाबा ओमदास को दक्षिना देकर विदा किया, सभी के चेहरों पर मुस्कान आ गई, गौरी नहीं दिखाई दे रहा था, लता की मा ने कहा, तो वो कहने लगा, रे हां, गौरी कहा है? ये कहकर वो सब लोग उसे ढूंडने के लिए बाहर निकलाए, सभी लोग उनके पीछे पीछे चल दिये, गौरी बाहर के बरामदे में छट से लगी कूंदी में, बिहोशी अवस्था में उल्टा लटका हुआ था, रसी के स्थान पर उसके हाथ पीछे करके गांट आनन में सीडी लगाकर गौरी को नीचे उतारा गया, उसकी सांसें बहुत धीमी धीमी चल रही थी, गौरी को अस्पताल ले जाया गया, जहां हफता भर में गौरी ठीक हो पाया, बाद में गौरी की नगरपालिका में बड़े बाबू की नौकरी लग गई और उसके और ल वीजियो को लाइक करें और शेयर करें, कहानी को अंत तक सुनने के लिए आपका धन्यवाद